Hello friends, welcome to my channel RJ beauty and lifestyle. आज की मेरी ये वीडियो उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है जो foundation लेना चाहते हैं, जो oily skin वाले हैं और वो foundation लेना चाहते हैं पर उन्हें नहीं पता है कि कौन सा foundation लूँ, कौन सा foundation मेरी स्किन पे जाएगा, कौन सा foundation मुझे अच्छे से सूट करेगा जो मेरी स्किन को और ज़्यादा ऑयली नहीं करेगा। बेसिकली oily skin क्या होती है? जिस पे बहुत ज़्यादा ऑयल आता है, बहुत ज़्यादा सीबम सिक्रेट होता है और मेकअप टिक और मेकअप जो है वो लॉन्ग लास्ट नहीं करता है, टिकता नहीं है, बेस जो है वो थोड़ी देर बाद में पैची हो जाता है। oily skin को किस तरह का foundation लेना चाहिए वो उन्हें नहीं पता चल पाता है। अगर आप ऑनलाइन लेना चाहते हो तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे क्योंकि आज के टाइम पे इतनी सारी वैरायटी में आपको फाउंडेशंस मिल जाएंगे ना कि आप बिल्कुल डिसाइड नहीं कर पाओगे कि कौन सा foundation आपको लेना चाहिए जो अच्छा भी हो, आपको रिजल्ट भी अच्छा दे और आपकी जो स्किन टाइप है ना उस पर बहुत अच्छे से सूट भी कर जाए। तो आज की मेरी ये वीडियो उन्हीं के लिए होने वाली है। अगर आपकी oily skin है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपको कौन सा foundation लेना चाहिए और अगर आप मार्केट में लेने जा रहे हो या फिर ऑनलाइन ले रहे हो तो किस तरह से आप अपने foundation को सेलेक्ट कर सकते हो और कौन से best foundation है जो आपको लेने चाहिए वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो क्या oily skin पे हम कोई भी foundation यूज़ कर सकते हैं? क्या सभी foundation सभी स्किन टाइप पे चले जाते हैं? तो जी बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। foundation हमें हमारी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग ही यूज़ करना होता है। ड्राई स्किन के लिए जो foundation होगा उसमें ऑयल यूज़ किया हुआ होता है, ऐसे इंग्रेडिएंट्स ऐड होते हैं जिससे कि स्किन में हाइड्रेशन मिलती है और मॉइस्चर को मेंटेन करता है। अगर उस foundation को आपने oily skin पे यूज़ कर लिया तो आपका बेस बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा, आपका बेस बहुत ही जल्दी ऑयली हो जाएगा और वो स्लिप हो जाएगा और वो जगह जगह से अलग अलग पैचेस बन जाएंगे और मेकअप वहाँ से हटता जाएगा। oily skin पे कौन से foundation जाएंगे? तो कुछ कीवर्ड्स होते हैं जिनसे आप पता कर सकते हो कि वो foundation जो है वो oily skin के लिए है। तो सबसे पहला foundation है मेबलिन का फिट मी foundation. ये foundation आप सबने देखा होगा, इसे बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और ये बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल भी है, इसलिए सबसे फर्स्ट में मैंने इसी foundation को रखा है, मेबलिन का फिट मी foundation. उसके बाद में सेकंड नंबर पे है मेबलिन का 24 hour super stay full coverage foundation. ये foundation बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी फुल कवरेज देता है। आप अपनी ब्राइड्स पे भी इसे यूज़ कर सकते हो, आप सेल्फ यूज़ के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हो। ये बहुत अच्छा foundation है और बहुत अच्छी फिनिश देता है, कवरेज इसकी बहुत अच्छी है। और ये दोनों जो foundation है ये liquid foundation है, लैक्मे के एब्सोल्यूट मूस foundation. इस तरीके के कंटेनर में ये मिलता है और इसका फुल डिटेल रिव्यू मैंने अपलोड कर रखा है, बहुत टाइम पहले किया था, तो आप जाके देख सकते हो। इसकी पैकेजिंग तो इतनी अच्छी, इतनी क्यूट है, बिल्कुल ट्रैवल फ्रेंडली, बिल्कुल बहुत छोटी सी इसकी पैकेजिंग है और जो प्रोडक्ट क्वांटिटी इसमें मिलती है ये बहुत ज़्यादा है, ये यूज़ बहुत कम आता है।
इतनी सी क्वांटिटी में आपको यूज़ करना होता है और ये बहुत अच्छी नेचुरल फिनिश देता है, बिल्कुल मैट फिनिश देता है और एकदम आपको फील ही नहीं होता है कि आपने कोई प्रोडक्ट अपने फेस पे लगा रखा है। तो ये फुल कवरेज नहीं है, नेचुरल फिनिश देता है। तो आप डे टू डे लाइफ में डेली के लिए अगर कोई foundation लेना चाहते हो और oily skin के हो तो इस foundation को डेफिनेटली ले सकते हो। वो ईजिली बजट फ्रेंडली प्रोडक्ट है, आप इसे ले सकते हो। आपने liquid foundation, क्रीम foundation, अभी मैंने आपको बताया मूस foundation, सब देखे होंगे, बट एक ऐसा प्रोडक्ट मैं आपको बताने वाली हूँ ना जो बहुत कम लोगों से आपने सुना होगा, पाउडर foundation. जी हाँ, पाउडर foundation भी होते हैं और उनकी कवरेज भी अच्छी होती है और oily skin पे बहुत अच्छा बेटर रिजल्ट भी देते हैं। तो मैं यहाँ बात कर रही हूँ एक्टे की dab and fab 24 hour matte compact concealer and makeup setter. ये एक कॉम्पैक्ट है जो कि एज अ foundation, कंसीलर और मेकअप सेटर तीनों की तरह काम करता है। बहुत अच्छी सी नेचुरल फिनिश देता है, आप देख सकते हो, और बहुत अच्छे से ये ब्लेंड भी हो जाता है और ये बहुत अच्छा है। इसको डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो, डेली यूज़ के लिए बहुत अच्छा है। ये मेकअप को बहुत अच्छे से सेट कर देता है। जैसे कि नॉर्मल स्किन केयर किया और उसके बाद में एक ऐसा प्रोडक्ट चाहिए जिसे आप इजीली अप्लाई भी कर सको फटाफट दो मिनट में और आप बिल्कुल रेडी हो जाओ बाहर जाने के लिए, तो ये प्रोडक्ट आप डेफिनेटली ले सकते हो। तो यहाँ पे एक है huda beauty foundation. इस foundation को तो आपने ऑलमोस्ट सभी मेकअप आर्टिस्ट को यूज़ करते हुए देखा होगा। ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसे बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। अच्छी इसकी कवरेज है, इसकी जो प्राइस है वो अराउंड थर्टी थ्री हंड्रेड तक होती है, बट ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है और oily skin पे ये बहुत अच्छे से वर्क करता है। ये मैक का foundation ये भी बहुत अच्छा है, बिल्डेबल है, नेचुरल फिनिश देता है और बहुत अच्छे से आपके बेस को बनाता है। तो इन सभी foundation को आप ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे अफोर्डेबल लाइक 500 से 3300 तक का आपको प्रोडक्ट बताया, हर तरह की रेंज में मैंने आपको बता दिया है ताकि आपके लिए इजी हो जाए। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि मैंने इन फाउंडेशंस को क्यों सेलेक्ट किया। जब हम कोई प्रोडक्ट लेते हैं ना तो उसमें कुछ कीवर्ड्स होते हैं like matte finish, oil control, shine control, full coverage. अभी मैं अगर आपको huda beauty का foundation बताऊं, ठीक है, तो इस पे लिखा हुआ है कि luminous matte full coverage liquid foundation. इस पे मैट लिखा हुआ है, दैट मीन्स ये oily skin के लिए है। तो मैट वर्ड दिख गया, दैट मीन्स वो oily skin के लिए है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हो। जैसे कि मैंने आपको ये मेबलिन का फिट मी foundation बताया, तो इसमें आप देखना Maybelline fit me matte plus poreless fit me foundation normal to oily skin. इसमें तो बहुत अच्छे से क्लियरली बताया हुआ है कि ये oily skin के लिए है।
ये जो पाउडर foundation बताया था, पाउडर foundation वैसे भी पाउडर प्रोडक्ट जो होते हैं वो तो वैसे भी oily skin पे ही बेटर रिजल्ट देते हैं। ड्राई स्किन पे पाउडर प्रोडक्ट नहीं यूज़ होते हैं, वरना वो उनकी स्किन को और भी ज़्यादा फ्लेकी और ड्राई बना देते हैं। और उसके बाद में ये मेबलिन का super stay twenty four hour foundation, full coverage foundation, 24 hour wear, oil control, shine control, breathable and comfortable, sweat and sebum resistance, oil free, doesn't clog pores, fade and transfer resistance. तो इसमें कितने सारे कीवर्ड्स दिए हुए हैं, ये सारे के सारे वो कीवर्ड्स हैं जो ऑयली प्रोडक्ट्स में यूज़ होते हैं। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट ले रहे हो, मैं तो आपको बता रही हूँ कि आप कोई भी प्रोडक्ट ले रहे हो oily skin के लिए, तो उनमें ये कीवर्ड्स अगर आपको मिल गए ना, लाइक जैसे oil control, shine control, matte, full coverage, breathable, sebum control, ये सारे कीवर्ड्स अगर है ना, दैट मीन्स वो oily skin का प्रोडक्ट है। आप प्रोडक्ट लो, oily skin के लिए लेना है तो आप इस तरह के कीवर्ड्स उसमें देख लो, अगर वैसा कुछ भी आपको दिखता है तो आप उसे डेफिनेटली ले सकते हो, वो oily skin के लिए ही है। का प्रोडक्ट आप लोगे, स्किन केयर प्रोडक्ट आप लोगे, तो उनमें ये सारे कीवर्ड्स आपको दिख जाएंगे और अगर आपको ये कीवर्ड्स दिख रहे हैं तो आप उन प्रोडक्ट को डेफिनेटली ले सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और इसी तरह की अच्छी और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर subscribe करना। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ।